नमस्कार दोस्तों, क्रिप्टो जगत में पैसा बनाने के लिए खासकर यदि आप ट्रेडिंग में हैं तो आपको पल पल की खबरों पर निगाह होनी चाहिए। आज की मुख्य खबर जो है वो इन्फ्लेशन संबंधित है, जिसके बारे में हम आपको लगातार जानकारी देते हुए आ रहे थे, सिनेरियो बिल्ड करते हुए आ रहे थे। अगर इन्फ्लेशन अच्छी आई तो क्या होगा, बुरी आई तो क्या होगा, और आज की वीडियो में मैं आपको विस्तार पूर्वक बताऊंगा। अब चूंकि इन्फ्लेशन का डेटा बुरा आया है, आगे मार्केट का सूरत हाल क्या रहने वाला है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। यदि आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं मुफ्त में तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। इससे क्या होगा, आपको समय से पहले हमारे ज़्यादातर यूजर्स को 99.99% पहले से पता था कि इन्फ्लेशन का क्या होने वाला है और कहीं ना कहीं हम लोग प्रिपेयर्ड थे। तो हम यहाँ अगर बात करें बिटकॉइन की, इस समय जब इन्फ्लेशन का नंबर जस्ट आया ही है, हमारी प्रेडिक्शन है कि बिटकॉइन का प्राइस काफ़ी तेज़ी से नीचे गिरेगा और प्राइस जो है, जैसे कि हम आकांक्षा कर रहे थे पिछले तीन चार दिनों से 61,800 जो कि हमारा two hundred days moving average है, वहां से हमें लगातार रिजेक्शन मिल रही है। अच्छा शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी भी बन रहा था, बट हम नॉर्मली बिटकॉइन को बुल मार्केट के अंदर शॉर्ट नहीं करते हैं। बट यहाँ पर चूंकि अब इन्फ्लेशन का नंबर अच्छा नहीं आया है, बिटकॉइन कहीं ना कहीं हमारे नीचे वाले ऑरेंज बॉक्स की तरफ जो है डायरेक्शन करेगा। जो हमें उम्मीद थी कि अगर इन्फ्लेशन का डेटा अच्छा आता है तो हम शायद two hundred days moving average को भेदने की कोशिश करेंगे, बट हम उम्मीद से कहीं बुरी इन्फ्लेशन प्रिंट आया 2.9%, जो मार्केट को अपेक्षा थी और मार्केट की अपेक्षा के अनुसार चलना कोई ज़्यादा बड़ी खबर नहीं है। यदि हमने कहा था अगर 2.5% या 2.4% आते तो हम छप्पर फाड़ते, 3.1% आते तो हम सीधा ऑरेंज बॉक्स की तरफ जाते। अब मुझे लग रहा है हम जाएंगे ऑरेंज बॉक्स की तरफ इवेंचुअली, बट स्लोली अगले कुछ दिनों में सत्तावन हज़ार पाँच सौ जो है वो हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये वो लॉन्ग टर्म सूरत हाल था जो बताता था कि अगर अच्छा इन्फ्लेशन का डेटा आता है तो हम ऊपर की तरफ लाइन की तरफ जाते, और अब हम जो है कहीं ना कहीं gravity works as I always say, but ये बहुत ही slow grind wait and watch game होगी। अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बिटकॉइन अभी बावन हज़ार पर चला जाएगा तो ऐसा नहीं है। बिटकॉइन का खेल है सबको छकाना, बट हम यहाँ पर आपको एग्जैक्ट डायरेक्शन ज़रूर बता सकते हैं कि now that inflation is not as per what we wanted, हमें पता है चीज़ें कहाँ जाएंगी। In fact stock stock market also जो मेरे ख्याल से काफ़ी पंप कर चुकी है जब से जापानीज येन का क्रैश आया है। मैं इस बात के बारे में लगातार कहता आ रहा हूँ कि ये डेड कैट बाउंस है और इतनी तेज़ी से बाउंस करना शोभा नहीं देता है स्टॉक मार्केट को। एक दिन में ढाई ढाई परसेंट के पंप आ रहे हैं और वो मुझे लगता है कि मच नीडेड करेक्शन आज से हमें दिखनी शुरू हो जाएगी स्टॉक मार्केट में। और अच्छे स्टॉक्स आपको जो मैं आपको पेट्रियन पर बताता रहूँगा खरीदने का आपके पास अच्छा खासा आ, मौका है। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर और दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, आप बड़े से बड़े यूट्यूबर या बड़े से बड़े ट्विटर के पास चले जाइए कि लोग ना बड़ी हाइपोथेटिकल बातें करते हैं। मैं यहाँ पर एक ट्वीट पढ़ाना चाहता हूँ जो कल लोगों ने कहा था, I think ग्यारह परसेंट चार सौ उनतालीस, हमने आपको ठोक बजा के कहा था कि यदि ओनली if 2.5 percent two point six percent inflation आता है मार्केट पंप करेगा, अदरवाइज मार्केट डंप करेगा। और आप हमारी आ, क्या बोलते हैं कल की वीडियो उठा के देख लीजिए, क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल है जो इससे ज़्यादा सक्रिय है। वहाँ पर हम दिन में कई सारे पोस्ट डालते हैं। पेट्रियन पर हम चार पांच बार आपको मार्केट का सूरत हाल बताते रहते हैं कि आगे क्या होने वाला है। तो I think मैं ये कहना चाहता हूँ कि वी वर्क वेरी हार्ड, हम बहुत मेहनत करते हैं और ऐसे बड़े बड़े चैनलों के मुकाबले ज़्यादा सटीक आपको जो है यहाँ पर प्रेडिक्शन दे पाते हैं।
और उसके हिसाब से हम अपनी प्लानिंग करते हैं। इसलिए अगर आपको आपने देखा हो पेट्रियन पर जो लोग हैं वो कमेंट में आपको मिलेंगे, जिनका हाथ पकड़ पकड़ के हमने पिछले चार दिनों से उन्हें खरीदारी करने से रोका है। एनीवेज, गियर शिफ्ट करते हैं। जापान की पार्लियामेंट जो है एक स्पेशल सेशन करना चाह रही है, जिसमें वो बैंक ऑफ जापान को एक और रेट हाइक करने के बारे में कहना चाहती है। जापान की जो पार्लियामेंट है वो तेईस अगस्त से शुरू होगी और जापान का एक हल्का सा रेट हाइक जिसने पिछले से पिछले मंडे को ब्लैक मंडे कर दिया था, पूरी दुनिया को हिला दिया था, अगर जापान और रेट हाइक्स लाता है तो चीज़ें जो है काफ़ी बिगड़ सकती हैं दुनिया भर में। अब यहाँ पर मेरी प्रिडिक्शन, बोल्ड प्रिडिक्शन ये रहेगी कि ये हाथी के दांत है। जापानीज गवर्नमेंट कहीं ना कहीं <coughs> स्लेव है, गुलाम है अमरीकी गवर्नमेंट की, दुनिया ग्लोबल गवर्नमेंट्स की। तो ग्लोबल गवर्नमेंट्स बिल्कुल भी अलाउ नहीं करेंगे। इस समय दुनिया भर के वित्त मंत्री जो हैं वो जापानीज सेंट्रल बैंक के गवर्नर को कॉल करके बोल रहे होंगे कि भैया रेट हाइक मत करना। अगर आप स्पेकुलेशन की भी माने तो इस समय जो शॉर्टिंग है जापान जापान के रेट जो बॉन्ड की यील्ड का हाईएस्ट लेवल इस समय आप देख सकते हैं 2007 के बाद हाईएस्ट लेवल हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और कहीं ना कहीं शॉर्ट्स का एक्यूमुलेशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, जो कह रहे हैं कि यहाँ से जापानीज येन टूटेगा, क्योंकि जापानीज येन बहुत स्ट्रांग हो गया है और वो 2007 के लेवल का। और यहाँ पर क्या हुआ था आप अच्छे से जानते हैं, सब prime crisis, great financial crisis, जो भी आप उसको कहना चाहें, जब 2007-8 में काफ़ी ज़्यादा कंपनियां गोल्डमैन सैक्स वगैरह जो है वो, वो ठप हो गई थी और यहाँ पर जो है आप लेहमन ब्रदर्स माफ़ कीजिएगा, तो यहाँ पर वही वाली परिस्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है। इस परिस्थिति को स्थिति को ध्यान में रखते हुए आप देखेंगे कि जेरॉन पॉवेल से लेकर जेनेट येलन लगातार कॉल कर रही होंगी जापान को कि तुम रेट हाइक करने के बारे में सोचना भी मत, हमारे सभी रिश्ते टूट जाएंगे नहीं तो, क्योंकि इलेक्शन से पहले स्टॉक मार्केट का एक और बड़ा क्रैश आना स्टॉक मार्केट के लिए और, और सरकारों के लिए बहुत अच्छी बात नहीं है, राइट। तो यहाँ पर अमेरिकी सरकार की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये मैं I can I want to get this thing out of the way also, ताकि आप प्रिपेयर्ड रहें। Don't be worry. I think जो झटका हमें एक बार लगता है ना, चाहे वो इसराइल का झटका हो, चाहे जापान का झटका हो, चाहे वो माउंट माउंट गॉक्स का झटका हो, I think वो झटका उसी तरीके उसी उसी वेवलेंथ से दोबारा नहीं लगता। अब यहाँ पर ये भी रूमर आ रहा था कल कि टू बिलियन डॉलर के माउंट गॉक्स ने मूव किया, उसके बाद भी बिटकॉइन के प्राइस को कोई फर्क नहीं पड़ा। एक नए एड्रेस पे मूव हुए थे, यहाँ पर बेचने की तैयारी है, बिटकॉइन को कोई फर्क नहीं पड़ा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब नेगेटिव न्यूज़ आती है तो हर न्यूज़ नेगेटिव होती है। कल तक मार्केट को ये बात का अंदेशा था कि शायद रेट इन्फ्लेशन कम आए और रेट कट हो, बट यहाँ पर जो है वो आज नेगेटिव न्यूज़ में तब्दील हो गया। तो हो सकता है कि मार्केट इस बात को भी अब रिएक्ट करे। दो बिलियन से ज़्यादा के आ, आ, जो क्रिप्टो है माउंट गॉक्स के बड़े बात पास पड़े। एक अच्छी बात खबर और जो मैं पेट्रियन पे ऑलरेडी बता चुका हूँ कि माइनर्स का जो सेलिंग है वो इस समय अपने रिकॉर्ड लेवल पे 2021 के प्रारंभ के भी नीचे जा चुका है। मतलब ये ऑलमोस्ट एक तरह से ऑल टाइम लो ही कहेंगे। जो माइनर्स के बेचने की क्षमता है वो एकदम खत्म हो चुकी है। माइनर्स अपना सारा रिजर्व बेच चुके हैं एक तरह एक तरीके से, और ये बहुत बड़ा कैटलिस्ट होता है। यहाँ पर मैं पॉजिटिव होऊंगा, यहाँ पर मैं बुलिश बात करूंगा, क्योंकि जैसे मैं कहता हूँ कि मार्केट जब सबसे ज़्यादा नेगेटिव होती है तभी सबसे बड़े पंप शुरू होते हैं, और मार्केट के पास अब कोई कारण बचा नहीं है डंप लेने का आगे जाके अगले कुछ हफ्तों में, राइट। अगर आप ग्रे स्केल देखें, ग्रे स्केल बाईस बिलियन डॉलर के बाईस बिलियन डॉलर के अपने बिटकॉइन बेच चुका है।
That is a record. उसके बावजूद भी सत्रह बिलियन डॉलर के जो है पॉजिटिव इनफ्लो आए हैं। और अगर हम इथीरियम की बात करें तो 2.2 बिलियन डॉलर के, 2.3 बिलियन डॉलर के इथेरियम बेच चुका है, जो उसके पास सिर्फ 9 बिलियन डॉलर के हैं। तो यहाँ पर वो ऑलमोस्ट 30% के करीब लगातार बेचता आ रहा है और बाकी सारी कंपनियाँ लगातार खरीदती आ रही हैं। तो बिटकॉइन और इथेरियम मेरे विचार से मेरा स्टांस बहुत ही वही है जहाँ पर मैं था कि October, November, December will be massive, will be massive for bitcoin. मेरे विचार से मैं क्लियरली बिटकॉइन को अस्सी हज़ार से एक लाख डॉलर देख रहा हूँ। बेस्ट केस सिनेरियो एक लाख डॉलर बिटकॉइन में इकतीस दिसंबर 2024 को दिख रहा है मुझे। और उसके साथ साथ जो है इथेरियम डेफिनेटली 4000 पार जाना चाहिए और सोलाना जो है वो सबके चेहरे पिघलाएगा। तो ये मेरे बिग थ्री हैं जहाँ पर मेरा मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन है और ये मैं मेरा हर दिन के साथ मेरा विश्वास और बढ़ता जा रहा है। कंपनियां लोन लेकर लेकर मतलब माइनर्स के बेचने की बात तो छोड़िए, सबसे बड़ा जो माइनर है मैराथन डिजिटल, वो लोन लेकर ढाई सौ मिलियन डॉलर के बिटकॉइन खरीदने की सोच रहा है। ये प्राइवेट नोट है जो 2031 में मैच्योर होंगे और उस पर उसका कूपन रेट, उसका इंटरेस्ट रेट दो, एक दो परसेंट होता है। तो ये भी बिट माइक्रो स्ट्रेटजी का जो है तरीका प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखें अभी तक बिटकॉइन की पोस्ट हाल्विंग की बुल मार्केट जो है वो आज तक की वन ऑफ द पुअरेस्ट चल रही है। That is also one signal कि हम जितना पीछे चल रहे हैं उतना हम एवरेज को पछाड़ेंगे। लॉ ऑफ एवरेजेस काम करता है, एवरेज ग्रोथ ग्रोथ ट्रेजेक्टरी यहाँ है और उसके हम काफ़ी नीचे हैं। And ultimately balance has to meet. मेरे विचार से बिटकॉइन थोड़ा सा डिले है क्योंकि हम इस बारी हाल्विंग से पहले ही काफ़ी पंप कर चुके हैं, तो इस समय हम प्री हाल्विंग वाले लेवल पर ही हैं और पोस्ट हाल्विंग <clears throat> दो तीन महीने में ये सबसे लोएस्ट रिटर्न है। And I think that's gonna be, जब धावक दो कदम पीछे जाता है तो उससे ज़्यादा तेज़ी से वो आगे निकलता है। <clears throat> तो मुझे लगता है कि बिटकॉइन एक स्प्रिंटर की तरह यहाँ पर, और इसलिए हमने अपना विश्वास जताते हुए बड़े बड़े पच्चीस हज़ार डॉलर का एक हमारा ट्रेड है जो अभी बारह हज़ार डॉलर के प्रॉफिट पर है, ये लगातार हम खुला रखेंगे। और पैंतालीस हज़ार डॉलर का ट्रेड इस समय बत्तीस हज़ार डॉलर के लॉस पर है, इसको भी हम खुला रखेंगे। और आपके सामने इन्हीं दो तीन ट्रेडों से हम hundreds of thousands of dollars बना के दिखाएंगे। ये हमारी बॉट ट्रेडिंग है जिसको अगर आप ज़्यादा रिस्की हैं, आपका पोर्टफोलियो बड़ा है, तो आप BYBIT पर या OKX पर जाके कॉपी कर सकते हैं। अगर आपके छोटे पोर्टफोलियो हैं, अगर आप सौ, दो सौ, हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार डॉलर में ही ट्रेडिंग करते हैं, तो उसके लिए आपको हमारा दूसरा channel क्रिप्टो millionaire Rohit Sharma आपको मिलेगा, जहां पर आप जो है छोटे छोटे ट्रेड हम आपको देते हैं। पेट्रियन पर भी आपको हम मिलेंगे, जहां पर हम लगातार दिन भर कॉमेंट्री करते रहते हैं। और ये बड़े ट्रेड्स के लिए OKX, BitGet और BYBIT के लिंक्स हैं। AEVO के बारे में हमने कल वीडियो डाली थी, जो कि एक डेक्स है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, उसके ऊपर भी आप ट्रेड ले सकते हैं। इस पर एक, एक बोनस भी चल रहा है तीन सौ डॉलर तक का। अगर आप सौ डॉलर का डिपॉजिट करते हैं तो आप तीन सौ डॉलर के फ्री ट्रेड कर सकते हैं। So that is it for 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 now guys. हम हर दूसरे दिन लाइव भी आते हैं, तो उसके लिए आपको definitely crypto millionaire Rohit Sharma subscribe करना चाहिए। एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा हम आपके क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। सो सी यू, वहाँ पर मिलते हैं आपको दूसरे चैनल पर। और शनिवार को आपको मिलेंगे गिव अवे के साथ, जिसका प्रश्न जो है, इसका उत्तर जो है आज हमारी क्या अपेक्षा थी इन्फ्लेशन से और इन्फ्लेशन कहाँ आई है, कमेंट करिए। और आपको क्या लगता है कि अब इस इन्फ्लेशन के एवरेज से प्रिंट के चलते हमारा रेट कट का सूरत हाल क्या रहेगा, कमेंट कीजिए। और अपना यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।